हमने तो ओवरऑल पृथ्वी के संदर्भ में ये बात की। अब हम देखें कि हमारे भारत में इस प्रकार के जो वनस्पति क्षेत्र हैं वो कहाँ-कहाँ पर मिलते हैं। तो नेचुरली है, यदि हम भारत को लगभग मध्य से विभाजित करते हैं तो साढ़े तेईस अंश की कर्क रेखा विभाजक अक्षांश रेखा हम कह सकते हैं। इसके दक्षिण की तरफ आते हैं तो हमें मालूम है कि पूरा जो क्षेत्र है भारत का दक्षिणतम वो आपके उष्णकटिबंधीय ट्रॉपिकल जोन के अंतर्गत आता है। तो इसमें भी ट्रॉपिकल तो हो गया। अब जहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है, सर्वाधिक बारिश मतलब 200 सेंटीमीटर से अधिक बारिश, घनघोर वर्षा जहाँ पर होती है, तो ऐसे कौन-कौन से क्षेत्र हैं? तो हम आ जाते हैं दक्षिण में पश्चिमी घाट का पूरा पश्चिमी क्षेत्र, इसके साथ आ, मतलब जो आ, दक्षिण पश्चिम मानसून से पूरी वर्षा प्राप्त करता है। इसके बाद हम आ जाते हैं तमिलनाडु। तमिलनाडु के बाद पूरा जो पूर्वोत्तर राज्य हैं, इसमें गारो, खासी, जयंतियाँ, ये पूरे पहाड़ी पूर्वोत्तर राज्य इस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। और इसके साथ ही साथ अंडमान निकोबार द्वीप समूह भी जो है वो वहाँ पर हमें उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन देखने को मिलते हैं। तो ये हो गया ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। इसके बाद हम दूसरा वनस्पति का विभाजन देखते हैं जिसे हम कहते हैं उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट। तो नाम से ही स्पष्ट हो रहा है हमें पर्णपाती मतलब ऐसे वन जो किसी एक मौसम में या कुछ समय के लिए वृक्ष जो है वो अपनी पत्तियां गिरा देती हैं, पर्णपाती। इन वनों को मानसूनी वन भी कहा जाता है। हाँ, अगर आपसे पर्णपाती वन कहा जाए या मानसूनी वन तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, पर्णपाती वन को ही मानसूनी वन भी जो है कहा जाता है। अब हम देखते हैं कि ये एक बहुत बड़े क्षेत्र में, भारत के बहुत बड़े क्षेत्र में जो है ये पर्णपाती वन या ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट जो है वो फैला हुआ है। इसमें भी इसके दो विभाजन किए गए हैं, वर्षा की मात्रा के आधार पर या आर्द्रता की मात्रा के आधार पर। तो इसमें हम देखते हैं यदि ओवरऑल जब हम पर्णपाती वन की बात करें तो ये 70 से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में फैले हुए होते हैं। अब इन पूरे क्षेत्रों में भी हम देखेंगे कि यहाँ पर थोड़ा आप मानचित्र में नज़र डाल नज़र दौड़ाइए। अभी हमने ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट की बात की जिसमें पश्चिमी घाट का पूरा पश्चिमी क्षेत्र, हम तमिलनाडु के क्षेत्र की बात किए और आपके उत्तर पूर्वी राज्यों की हमने बात की, पहाड़ी राज्यों की, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ये पूरा जो है ये आपके ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट के अंतर्गत आ गया। लेकिन अगर हम उत्तर की तरफ चले जाएं तो हम देखते हैं कि हिमालयन रेंज जो है उसका विस्तार है। तो इस हिमालय में आपको पर्वतीय वन मिलेंगे फिर अगर हम पश्चिम की तरफ आ जाते हैं तो हमारे उत्तर पश्चिम क्षेत्र में हम देखते हैं कि एक शुष्क क्षेत्र है और एकदम सुदूर पश्चिम जो है वो एक मरुस्थली क्षेत्र है, डेजर्ट एरिया है। तो यहाँ पर आपको मरुस्थली वन मिलेंगे। इसके साथ ही साथ अगर हम जो डेल्टाई क्षेत्र हैं जैसे गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, महानदी का जो डेल्टा क्षेत्र है, तो ये एक दलदली क्षेत्र हैं। तो इन दलदली क्षेत्रों में या डेल्टाई क्षेत्रों में हमें मैंग्रोव टाइप के वन या वनस्पतियां देखने को मिलेंगी। अब ये जो पूरा बीच का क्षेत्र बढ़ जाता, बच जाता है, जिसमें पूरा प्रायद्वीपीय पठार, भारत का कुछ मध्य क्षेत्र, कुछ पश्चिमी और कुछ पूर्वी जो क्षेत्र, ये आप मानचित्र से बहुत अच्छी तरह से समझ पा रहे होंगे। तो ये पूरा आपका है ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट। तो ये पूरे ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर कि बारिश जो है वो 70 से 200 सेंटीमीटर के मध्य होती है। तो हम देखेंगे कि इस पूरे क्षेत्र में जो है वो पर्णपाती वन का विस्तार देखने को मिलता है। अब हमने कहा कि 70 से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्र हैं, लेकिन इन पूरे ही जगहों में हम देखेंगे पूरे स्थानों पे एक समान तो बारिश नहीं होगी, कहीं पर कुछ थोड़े शुष्क क्षेत्र होंगे और कहीं पर थोड़ी ज़्यादा बारिश होगी। तो बारिश की मात्रा या आर्द्रता की मात्रा के आधार पर इस वन क्षेत्र को दो भागों में डिवाइड किया गया है। पहला है आपका आर्द्र पर्णपाती या मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट और दूसरा है शुष्क पर्णपाती या ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट। ये दो भाग में इसे विभाजित किया गया है। इसकी कुछ विशेषता मैं आपको बता दूं कि इसकी पहचान क्या होती है। एक तो बारिश की मात्रा घट गई, तो जिसके कारण ये जो सदाबहार वन या एवरग्रीन फॉरेस्ट होते हैं उनकी अपेक्षा या उतने अधिक जो है वो सघन नहीं होते। इस पिक्चर में भी आप देख पा रहे होंगे कि पर्णपाती वन या मानसूनी वन जो है वो थोड़े कम सघन होते हैं और यहाँ पर वृक्षों की ऊंचाई भी थोड़ी कम होती है। अब आइए हम इसकी विशेषताओं पर चर्चा करते हैं। तो पहला हम देखते हैं वर्षा की मात्रा। पहले भी हमने चर्चा की कि ओवरऑल इस पूरे क्षेत्र में 70 से 200 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। तो इसमें जो हमने दो विभाजन किए थे, मॉइस्ट डेसिडियस या आर्द्र पर्णपाती, तो यहाँ पर 100 से 200 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। और जो शुष्क पर्णपाती या ड्राई डेसिडियस की हमने बात की थी, वहाँ पर लगभग 70 से 100 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। तो ये रेनफॉल हो गया। अब दूसरा हम देखते हैं कि ये भारत के किस किस क्षेत्र में देखने को मिलते हैं, कहाँ पर फैले हुए हैं। तो मानचित्र को भी आप थोड़ा सा गौर से देखिए। देश का जो पूर्वी भाग है उसमें भी उत्तर पूर्वी राज्य, उसके साथ हिमालय के जो गिरिपद प्रदेश हैं, फिर साथ ही साथ झारखंड का क्षेत्र, पश्चिमी ओडिशा, पूरा छत्तीसगढ़ और पश्चिमी घाट के पूर्वी ढाल, ये पूरे क्षेत्र में जो है वो आपको पर्णपाती या मानसूनी वन देखने को मिलते हैं। हमने भी पश्चिमी घाट के पूर्वी ढाल की बात की, तो पश्चिमी घाट का पश्चिमी भाग जो है या पश्चिमी ढाल जो है हमें पता है कि भरपूर वर्षा प्राप्त करता है दक्षिण पश्चिम मानसून से, और पूर्वी ढाल में जो है वो हमको शुष्कता देखने को मिलती है, क्योंकि जैसे ही दूसरे ढाल के सहारे ये हवाएँ उतरती हैं तो वो पूरा वृष्टि छाया प्रदेश के अंतर्गत आता है, या मैं कहूँ कि उस पूर्वी ढाल वाले हिस्से में बहुत कम वर्षा होती है। तो ये क्षेत्र आ गया। अब हम चर्चा कर लें कि वृक्ष वृक्ष कौन-कौन से मिलते हैं। तो यहाँ पर साल, सागौन, शीशम, चंदन, मलबरी, अर्जुन, आंवला, नीम, ये वृक्ष जो हैं ये महत्वपूर्ण रूप से यहाँ पर हमें देखने को मिलती हैं। अब हमने पहले भी कहा था कि इस प्रकार के वनों में वृक्षों की जो ऊंचाई है वो एवरग्रीन फॉरेस्ट की अपेक्षा कम मिलती है, उतनी अधिक ऊंचाई जो है वो यहाँ पर के वृक्षों में नहीं मिलेगी। इसके साथ ही साथ हम देखेंगे कि यहाँ पर एक शुष्क ऋतु होती है, तो जब शुष्क ग्रीष्म ऋतु होती है तो इन वृक्षों की या इन पेड़ों की जो ये वृक्ष या पेड़ जो हैं वो अपनी पत्तियों को लगभग 6 से 8 हफ्ते के लिए गिरा देते हैं, क्योंकि बारिश की मात्रा भी कम हो रही है तो पेड़ भी जो हैं, तो पेड़ भी जो हैं ये जितना बड़ा वृक्ष होगा या जितनी चौड़ी पत्तियां होंगी तो हम देखेंगे कि उससे वाष्पीकरण उतना ही अधिक होगा। तो वृक्ष जो हैं वो अपने जल को बचाने के लिए, जल की मात्रा को नियंत्रित करने के लिए जब शुष्क ग्रीष्म ऋतु होता है तब वो अपने पत्तियों को गिरा देते हैं नीचे। और इस प्रकार हम देखते हैं कि एक शुष्क ग्रीष्म ऋतु में यहाँ पर पतझड़ वाला मौसम या लगभग 6 से 8 हफ्ते के लिए ये पत्तियों के गिरा देने से जो है वो पतझड़ वाला मौसम हमें नज़र आता है। फिर अगली विशेषता हम देखते हैं, जब हम, हमने देखा है कि शुष्क मानसूनी जो है वो 70 से सौ, 100 सेंटीमीटर के बीच मिलती है। तो जो इस शुष्क मानसूनी वन की जब हम बात करें तो यहाँ पर देखेंगे कि इस पूरे क्षेत्र में बहुत अधिक जनसंख्या की सघनता मिलती है, बहुत अधिक जो आबादी है वो मिलती है। तो इस पूरे क्षेत्र में चूँकि बारिश भी कम होती है इसलिए और आबादी की अधिकता के कारण अब बहुत से यहाँ के जो वन क्षेत्र हैं, वन भूमि हैं, उनको साफ करके कृषि का विस्तार जो है, कृषि भूमि का विस्तार किया गया है।
अब अगला हम देखें, इसकी जो विशेषता है, वृक्षों की हमने बात की, अब जानवर, जानवर कौन-कौन से मिलते हैं, तो उसमें प्रमुख रूप से है शेर, सुअर, हिरण, हाथी और अलग-अलग प्रकार के पक्षी, और इसके साथ ही साथ हमें सांप और कछुए भी जो हैं वो इन वनों में नजर आते हैं। अब वन का जो तीसरा प्रकार है, जिसे हम उष्णकटिबंधीय कटीले वन तथा झाड़ियाँ या थॉर्न फॉरेस्ट एंड स्क्रब्स के नाम से जानते हैं। इनकी विशेषताओं पर देख लें तो इसमें तो नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि कटीले वन और झाड़ियाँ, मतलब कि यहाँ पर वर्षा की मात्रा देखें तो बहुत कम होगी, एक पूरा ड्राई एरिया होगा, शुष्क क्षेत्र होगा, जिसके कारण वही जो वहाँ के वृक्ष या जो झाड़ियाँ हैं वो अपने वाष्प को या जल की मात्रा को नियंत्रित करने के लिए वहाँ पर हम देखेंगे कि वृक्ष जो हैं उसमें मोटी-मोटी पत्तियाँ नजर आएंगी, कांटों वाली झाड़ियाँ हमें यहाँ पर मिलती हैं। हम कहते हैं ना कि इस पूरे नेचर में नेचर ने ही यहाँ पर जितने भी, चाहे वो पेड़ पौधे हों, जीव जंतु हों, मनुष्य हो, सबको ऐसा बनाया है कि जिस नेचर में उसने उसको उत्पन्न किया है, पैदा किया है, वहाँ पर उन्हें सरवाइव करने के लिए वो उसी प्रकार के एनवायरनमेंट में वो ढल जाते हैं। तो वृक्ष भी जो या झाड़ियाँ भी जो यहाँ पर मिलती हैं इन मरुस्थले वन या कटीले वनों में, वहाँ पर हम देखेंगे कि उनमें कांटे वाली झाड़ियाँ, जैसे आपने बबूल का पेड़ देखा होगा या कैक्टस का पौधा देखा होगा, तो इसमें क्या है, इनकी आ, इन ये कांटे वाली झाड़ियाँ या वृक्ष होते हैं। तो सबको अपनी रक्षा करनी है, इन वृक्षों को भी जो है वो क्या है, आ, उस एनवायरनमेंट में सरवाइव करना है। तो इससे एक फ़ायदा ये है, मतलब क्यों ये ऐसा होता है, तो इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं, हाँ, वहाँ पर भी तो जंतु जानवर होंगे ही, ऐसा तो है नहीं कि मरुस्थली वन या कटीले वन में आपको जानवर जो है वो नहीं मिलेंगे। और जानवर क्या करते हैं, इन वनस्पतियों को चरते हैं या खाते हैं, अपना भोजन बनाते हैं। तो इससे बचने के लिए जो थोड़ी बहुत मात्रा में, एक तो पानी की भी मात्रा कम होती है, तो इनमें हम देखेंगे नेचर ने ही बनाया कि इनके ये जो वृक्ष होते हैं वो कटीले कांटेदार होते हैं, जिसके कारण अब कोई मनुष्य या जो हम बात कर रहे हैं जानवर, वो इन्हें खाएंगे नहीं और ये अपने आप की, हम एक प्रकार से कह सकते हैं कि अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं, अपनी सुरक्षा करते हैं। नेचर ने ही इन्हें ऐसा बनाया है ताकि वो उस एटमॉस्फेयर में सरवाइव कर पाएँ। तो आइए अब हम इसकी विशेषताओं पर चर्चा कर लें। तो कटीले वन और झाड़ियों में हम देखेंगे कि जब हम वर्षा की बात करते हैं तो यहाँ पर वर्षा की जो मात्रा है वो 70 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा होती है।
अब कोरिलेट कीजिए, हमने जब एवरग्रीन फॉरेस्ट कहा तो 200 सेंटीमीटर से भी अधिक बारिश, फिर हम पतझड़ वन में आ गए, मतलब कुछ एक मौसम, मतलब शुष्क ग्रीष्म ऋतु का जब मौसम था तो वहाँ पर पेड़ जो है वो अपनी पत्तियाँ गिरा दे रहे थे, लेकिन वहाँ पर बारिश की मात्रा क्या थी, 70 से 200 सेंटीमीटर। अब जब हम देखिए वनस्पतियों का प्रकार जो है वो बदल गया। अब यहाँ पर कटीले वन और बहुत बड़े-बड़े वृक्ष आपको यहाँ पर नहीं मिलेंगे, झाड़ियों के रूप में अधिकतर जो है वो देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर अब बारिश की मात्रा या आर्द्रता की मात्रा क्या होगी, ऐसे क्षेत्र जहाँ पर 70 सेंटीमीटर से भी कम बारिश होगी वहाँ पर आपको कटीले वन और झाड़ियाँ मिलेंगी। अब दूसरी ये विशेषता है कि इन वनों की कि यहाँ पर जो वृक्ष होते हैं वो बिखरे हुए रूप में मिलते हैं। बिखरे हुए रूप में मतलब सबको सरवाइव करना है, सबको अपने लाइफ को प्रोटेक्ट करना है, तो बहुत पास-पास होने से चूँकि धरातल में आर्द्रता भी बहुत कम है, भूमिगत जल का स्तर बहुत निम्न है, तो जितना भी जल जो है, भूमिगत जल जो है उसी में सभी वृक्षों को सरवाइव करना है, तो वो सब अपने लिए एक जगह बना के रखते हैं। हम ऐसा कह सकते हैं इसी कारण से यहाँ पर वृक्ष जो हैं वो दूर-दूर और बिखरे हुए मिलते हैं। और साथ ही हम देखेंगे कि इन वृक्षों की जो जड़ें हैं वो बहुत लंबी होती हैं और बहुत दूर तक फैली हुई होती हैं। भाई उसके माध्यम से ही तो वो आ, आ, वहाँ पर का जो जल है उसको अपने में स्टोर करके रखेंगे। तो इस पिक्चर से भी आप देख पा रहे होंगे जो रूट्स है, जड़ें हैं, वो बहुत आ, लंबी होती है और साथ ही साथ बहुत दूर तक फैली हुई होती हैं। पूरा एरिया जो है वो अपना वो कवर करती हैं। अब भाई इसमें जो पत्तियां देखेंगे वो बहुत आ, मोटी होती हैं और मोटी और आ, हम ये कह सकते हैं आ, चिकनी होती हैं। उसकी जो ऊपर की लेयर होती है बहुत चिकनी होती है और बहुत सारे वृक्ष जो हैं वो यहाँ पे कांटेदार होते हैं। और आ, सीधा इसका वो है कि वो अपने आर्द्रता को इसमें बचाकर इसके माध्यम से रख पाते हैं। तो यहाँ पर आ, ये विशेषता हो गई यहाँ पर मिलने वाले वृक्षों की। अब इसके साथ ही साथ हम देखते हैं कि कौन-कौन से वृक्ष यहाँ पर प्रमुख रूप से मिलते हैं। तो पिक्चर से आप देख पा रहे हैं प्रमुख वृक्ष आपको अकासिया है, खजूर है जिसे हम पॉम भी कहते हैं, इसके बाद बबूल है और यूफोरबिया और कैक्टस। ये जो है कैक्टस या हम जिसे नागफनी भी कहते हैं, ये यहाँ पर मिलने वाले प्रमुख वृक्ष हैं। अब हम जानवरों की चर्चा कर लें कि कौन-कौन से जानवर प्रमुख रूप से मिलते हैं। तो उसमें हम देखेंगे लोमड़ी है, भेड़िए हैं, जंगली गधा है और ऊँट।
ऊँट कहने से आपको एक बात ध्यान में आ रही होगी, हम ऊँट को क्या कहते हैं? रेगिस्तान का जहाज़। बच्चों, अभी मैंने कहा कि जो भी वनस्पति या जो जीव समुदाय किसी क्षेत्र में मिल रहा है तो वो प्रकृति ने ही उन्हें ऐसा बनाया है ताकि वो उस एटमॉस्फेयर में अपने आप को सरवाइव कर पाएँ। जैसे ऊँट है तो आप देखते होंगे ऊँट के पंजे जो हैं वो बहुत गद्देदार होते हैं। वो इसलिए कि वहाँ पर पूरा जो वो क्षेत्र जो है वो रेतीला है और रेतीले क्षेत्र में ताकि जब वो ऊँट जो है चले तो वो धसे ना, उस रेत में उसके पैर जो है वो धसे ना, इसीलिए उसके पैरों की बनावट ही ऐसी जो है वो रखी गई है। अब हम देखते हैं कि ये मरुस्थली वन या कटीले वन जो है वो भारत में कौन-कौन से क्षेत्र में मिलते हैं। तो उसमें आप हम प्रमुख रूप से जाएं तो हमें पता है कि भारत का पूरा पश्चिमी, उत्तर पश्चिमी भाग जो है वो ड्राई एरिया है, शुष्क भाग है। तो वहीं पर यदि एकदम सुदूर पश्चिम में चले जाए तब तो वो एकदम मरुस्थल है, लेकिन यदि उसके थोड़ा पूर्व में आए हम, पूर्वी भाग में, तो हम देखते हैं कि वहाँ पर बारिश की मात्रा भी बहुत कम हो जाती है। तो ये पूरा क्षेत्र जो है यहाँ पर हमें कटीले वन और झाड़ियों वाली वनस्पतियाँ मिलती हैं। तो प्रमुख क्षेत्र देखते हैं, जैसे उत्तर पश्चिमी भाग, उत्तर पश्चिमी भाग में भी गुजरात हो गया, राजस्थान है, छत्तीसगढ़ का कुछ क्षेत्र, साथ ही साथ मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और जो हरियाणा है इसके पूरे अर्धशुष्क क्षेत्र जो हैं वो वहाँ पर हमें इन मरुस्थली वन या कटीले वन जो है वो मिलते हैं। बच्चों, अब हम चौथे प्रकार के वन, जिसे पर्वतीय वन या माउंटेन फॉरेस्ट कहा जाता है, इस पर बात करते हैं। इस ग्लोब को आप देख पा रहे होंगे तो जैसे जैसे ही हम इक्वेटर या भूमध्य रेखा से ध्रुवों की तरफ आगे बढ़ते जाते हैं और इसमें हमें मतलब वनस्पतियों में अंतर देखने को मिलता है, क्योंकि तापमान और वर्षा में अंतर आता जाता है। जैसे इक्वेटर से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन तक ट्रॉपिकल जोन होता है और ट्रॉपिकल टाइप की या उष्णकटिबंधीय वनस्पतियां देखने को मिलती हैं। फिर जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ जाते हैं तो शीतोष्ण या समशीतोष्ण, फिर शीतकटिबंधीय क्षेत्र आता है और हम ये कह सकते हैं कि भूमध्य रेखा से हम टुंड्रा तक, भूमध्य रेखा से हम ध्रुवों तक जैसे जैसे सफ़र की तरफ आगे बढ़ते हैं तो एवरग्रीन फॉरेस्ट या सदाबहार वन से ध्रुवों तक टुंड्रा वनस्पति तक का सफ़र जो है वो तय कर सकते हैं। तो ठीक इसी प्रकार जैसे हम अक्षांशों में भूमध्य रेखा से ध्रुवों की तरफ जाते हैं और हमें वनस्पतियों में अंतर देखने को मिलता है, उसी प्रकार की उसी प्रकार का जो अंतर है वो हम पर्वतीय क्षेत्र में भी देख सकते हैं। मतलब पर्वत जो है वो अलग-अलग ऊंचाई के होंगे, तो किसी पर्वत के यदि आप पीक पर एकदम ऊँची चोटी पर यदि आप खड़े हैं, उसके बाद यदि हम उसके मध्य क्षेत्र पर आए और उस पर्वत के गिरिपाद में एकदम निचले हिस्से में आए तो हमें इसमें वनस्पतियों में अंतर देखने को मिलता है। तो एक तो हमने देखा कि जैसे जैसे हम ऊंचाई की तरफ़ जाते हैं तो तापमान में हमें अंतर मिलता है। अंतर मिलता है मतलब ऊंचाई में जाते हैं तो तापमान में गिरावट आती जाती है। इस बात का अध्ययन हम जलवायु वाले चैप्टर में कर चुके हैं। तो तापमान में अंतर तो आता ही है और इस तापमान में अंतर के साथ साथ ऊंचाई में जाने पर हमें वनस्पतियों में भी अंतर देखने को मिलता है। तो जैसे इसको हम समझ लें कि अलग-अलग ऊंचाई होंगे और हमने बात की कि किसी माउंटेन के, किसी पर्वत के पीक से यदि हम उसके गिरिपाद तक आएँ तो हमें अलग-अलग वनस्पतियाँ मिलेंगी। तो उसी में हम चर्चा कर लें। जैसे हम एक हज़ार से दो हज़ार मीटर की ऊंचाई तक जाते हैं किसी पर्वतीय क्षेत्र में तो हमें वहाँ पर आर्द्र शीतोष्ण कटिबंधीय टाइप की वनस्पतियाँ जो हैं वो मिलेंगी। और इस प्रकार की वनस्पतियों में जो चौड़ी पत्ती वाले वन हैं, ऐसे ऐसे वृक्ष जिनकी पत्तियाँ बहुत चौड़ी होती हैं, ऐसे वृक्ष यहाँ पर मिलेंगे। और उसमें प्रमुख रूप से कौन से वृक्ष होंगे? तो जैसे ओक है, चेस्टनट है, इस प्रकार की वनस्पतियाँ मिलती हैं। फिर जैसे ही हम और ऊंचाई में बढ़ते हैं, मतलब लगभग 1500 से 3000 की मीटर की ऊंचाई पर हम ऊपर चढ़ते हैं, तो वहाँ पर वनस्पतियों का जो आकार है, उनकी बनावट जो है, विशेषता उनकी बदल जाती है। वहाँ पर अब हमें शंकुधारी वृक्ष जो है वो मिलेंगे। हमने देखा कि इसके पहले हम कम ऊंचाई पर थे तो हमें चौड़ी पत्ती वाले जो वन है वो मिलते थे या वनस्पतियाँ मिलती थी, लेकिन जैसे ही हम और ऊंचाई पर जाते हैं तो यहाँ पर हमें शंकुधारी वृक्ष जो हैं वो मिलते हैं। जैसे कि पिक्चर में भी आप देख पा रहे होंगे, चीड़ है जिसे हम पाइन कहते हैं, देवदार, सिल्वर फर, स्प्रूस और सीडर, इस प्रकार के वृक्ष मिलते हैं। अब आ, ये पूरे जो पर्वतीय वन हैं वो भारत के किस क्षेत्र में मिलेंगे? तो हमें पता है कि हम आ, उत्तर पश्चिम से या उत्तर से, जैसे ही हम उत्तर से आ, उत्तर पूर्व की तरफ आगे बढ़ते हैं तो पूरी उस रेंज में हिमालय का विस्तार है, हिमालय पर्वत श्रेणियाँ फैली हुई हैं। तो आ, इस हिमालय पर्वत श्रेणी में भी हम देखते हैं कि महान हिमालय, फिर लघु हिमालय, फिर शिवालिक और शिवालिक का गिरिपथ। तो इन विभिन्न ऊंचाइयों पर हमें यहाँ पर वनस्पतियों में अंतर मिलेगा।
तो प्रमुख रूप से इनके क्षेत्र, तो ये वन जो है वो पूरे हिमालय के दक्षिणी ढलानों पर, दक्षिणी ढलान हम इसलिए कह रहे हैं कि आप देख पाते होंगे कि दक्षिण पश्चिम मानसून से हिमालय के दक्षिणी ढलानों पर पर्याप्त बारिश होती है, पर्याप्त वर्षा होती है, लेकिन उसके उत्तरी ढलान में ये स्थिति हमें देखने को नहीं मिलती, इसलिए हम कह रहे हैं दक्षिणी ढलानों पर। तो ये वन जो है वो हिमालय के दक्षिणी ढलानों पर, इसके साथ ही साथ दक्षिण और उत्तर पूर्व भारत के जो अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्र हैं उन भागों में जो है वो इस प्रकार के वन हमें देखने को मिलते हैं। किस प्रकार के? पर्वतीय वन। अब हम 3000 मीटर तक की ऊंचाई की हमने बात की। अब जैसे ही हम और ऊंचाई पर आगे बढ़ते हैं और 3600 मीटर या उससे भी और अधिक ऊंचाई में जाएँगे तो हमें वहाँ पर शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान या फिर अल्पाइन टाइप की वनस्पतियाँ मिलती हैं। और आ, इससे और अधिक ऊंचाई पर हम जाएँगे तो मांस, लीचेन, घास और टुंड्रा वनस्पतियों का विस्तार मिलता है। बच्चों, यहाँ पर जो हमें शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान, हमने कहा कि जैसे ही हम 3600 मीटर की ऊंचाई पर जाते हैं तो कुछ में शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान और उसके बाद और ऊपर जाने पर अल्पाइन वनस्पति। तो जो शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान है तो आ, आपको पता होना चाहिए कि इन हिमालय के इन पर्वतीय क्षेत्रों में जो है, जो एक समतल क्षेत्र जहाँ पर होता है वहाँ पर गुज्जर और बकरवाल जैसी जनजातियाँ जो है वो निवास करती हैं। और ये जो जनजातियाँ हम जनजातियाँ हैं वो एक घुमक्कड़ जीवन व्यतीत करने वाली जनजातियाँ हैं। ये अपने पशुओं के साथ ऋतु प्रवास करती हैं, तो स्थानांतरणशील कृषि करती हैं ये और अपने पशुओं के साथ ऋतु प्रवास करती हैं। तो हमने कहा भी ये अपने पशुओं के साथ ऋतु प्रवास करती हैं, तो ये जो शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान हैं ये इन्हीं गुज्जर और बकरवाल जनजातियां जो हैं ये इनके पशुओं के लिए एक चारागाह का काम करती हैं, ये जो घास के मैदान होते हैं। फिर अब जानवरों पर हम बात कर लें तो यहाँ मिलने वाले मुख्य जानवर जैसे कश्मीरी महामृग है, याक है, लाल पांडा, तिब्बती बारहसिंघा, इसके साथ ही साथ बहुत अधिक बाल वाले जो भेड़ और बकरियाँ होती हैं वो भी हमें यहाँ पर मिलते हैं। तो बच्चों ये हो गया पर्वतीय वन। इसके बाद जो हमारा अंतिम वर्गीकरण है जिसे हम मैंग्रोव वन या मैंग्रोव फॉरेस्ट जो है कहते हैं, इस पर बात करते हैं।
तो मैंग्रोव वनस्पतियाँ जो हैं वो इनकी विशेषता होती है कि एक दलदली क्षेत्र में होते हैं। दलदली क्षेत्र में मिलते हैं वो इसलिए कि इस प्रकार की वनस्पतियों की जो जड़ें हैं, हम कहें ये पूरे वृक्ष जो हैं वो उनकी जड़ें और पूरा आधा वृक्ष जो है वो जल में डूबा हुआ रहता है, इसीलिए हमें एक दलदली क्षेत्रों में मिलते हैं। और आपको पता होगा कि हमारे भारत में इस प्रकार के दलदली क्षेत्र कहाँ पर मिलते हैं, जहाँ पर कि ये मैंग्रोव वनस्पतियाँ पाई जाएंगी। तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं, स्थलाकृतियों पर भी हमने, स्थलाकृति वाले भी चैप्टर पर हमने इस पर चर्चा की थी। तो यदि हम उत्तर पूर्वी क्षेत्र के पूरे आ जाएं तो उसमें बात करें गंगा और ब्रह्मपुत्र का डेल्टा। इसके साथ ही साथ जब हम पूर्वी तटीय क्षेत्र की तरफ आगे बढ़ें, महानदी है, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी, इन नदियों के जो डेल्टाई क्षेत्र हैं यहाँ पर हमें मैंग्रोव वनस्पतियाँ मिलती हैं। तो यहाँ पर वृक्ष कौन-कौन से मिलेंगे, विशेषताएं यहाँ पर पाई जाने वाली विशेषता क्या होगी, तो पहले हम वृक्ष पर बात कर लें। तो हमें मालूम है कि ये जो गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा जो है वहाँ पर हमें सुंदरी नाम के वृक्ष मिलते हैं और जिस इसके नाम पर ही इस डेल्टा का नाम जो है वो सुंदरवन का डेल्टा पड़ा है। इसके साथ ही साथ जो है यहाँ पर नारियल, ताड़, क्योड़ा और एंगोर ये वृक्ष वृक्ष की भी प्रधानता हमें मिलती है। तो विशेषता हमने देखी कि ये आधी पानी में डूबी रहती हैं, ये मैंग्रोव टाइप की जो घनी वनस्पतियाँ यहाँ पर मिलती हैं। और जो हमने सुंदरी वृक्ष की बात की तो इन वृक्षों की एक विशेषता, महत्वपूर्ण विशेषता ये होती है कि इनकी जो लकड़ियाँ होती हैं वो बहुत मजबूत लकड़ियाँ होती हैं सुंदरी वृक्षों की। अब ये वृक्ष हो गए, इसके साथ साथ हम बात कर लें जानवर। जानवर कौन-कौन से मिलते हैं, तो रॉयल बंगाल टाइगर का घर कहा जाता है सुंदरवन के डेल्टा को। ये यहाँ पर प्रमुख रूप से देखने को मिलते हैं पूरे भारत में। तो इसके साथ ही साथ रॉयल बंगाल टाइगर तो मिलता ही है और घड़ियाल हो गए, कछुए, मगरमच्छ और इसके साथ ही साथ कई प्रकार के सर्प भी जो हैं वो हमें इन वनों वाले क्षेत्र में मिलते हैं। तो बच्चों ये हो गई बात हमारे पूरे वनस्पतियों के वर्गीकरण की। और जैसा मैंने पहले ही आपको बता दिया था कि आपको इस पूरे वर्गीकरण को या इससे संबंधित जो आने वाले प्रश्न हैं इस पर आपको किस प्रकार से अध्ययन करना है और इसी पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए आपको बहुत अच्छी तरह से इस वर्गीकरण को, वनों के वर्गीकरण को समझना है और इसके जो उत्तर हैं वो तैयार करने हैं। बच्चों, अभी हमने देखा जैसे फ्लोरा में, मतलब पादप समुदाय या वनस्पति समुदाय की हमारे भारत में इतनी अधिक प्रजातियां या विविधता देखने को मिलती हैं। तो ठीक इसी प्रकार से फौना या जो जंतु समुदाय होता है, इसमें भी हमारा भारत बहुत धनी है। मतलब बहुत ज़्यादा विविधता या अलग-अलग प्रकार के जीव समुदाय जो हैं वो हमारे, हमारे भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में निवास करते हैं। तो सब पर हम चर्चा कर लें। जैसे पूरे जीवों का आपको यकीन नहीं होगा, कुल नब्बे हज़ार प्रजातियां जो हैं वो हमारे भारत में मिलती हैं। कुल नब्बे हज़ार प्रजातियां जीवों की मिलती हैं। उसमें भी आ, हम देखें जो दो हज़ार से अधिक आ, आ, प्रकार की या प्रजातियों की पक्षियां यहाँ पर मिलती हैं, दो हज़ार से भी अधिक। और ये जो दो हज़ार से अधिक प्रजातियां, यदि हम बात करें कि पूरे विश्व में जितनी भी पक्षी मिलते होंगे, पक्षी रहते होंगे, उनका ये जो दो हज़ार संख्या में हमारे भारत में मिल रही हैं, ये पूरे विश्व का लगभग तेरह प्रतिशत जो है वो होता है। इसके साथ ही साथ अलग-अलग प्रकार की मछलियां भी पाई जाती हैं। हमने देखा था कि खारे पानी वाली, मीठे पानी में रहने वाली मछलियां, तो कुल दो हज़ार पाँच सौ छियालीस प्रजातियों की मछलियां भी हमारे भारत में मिलती हैं। और ये आ, कुल जो प्रजाति हम मछलियों की मिल रही है, ये पूरे विश्व का बारह प्रतिशत जो है आ, वो हमारे यहाँ मिलता है। मतलब पूरे विश्व में जितनी भी मछलियाँ मिलती होंगी उसका पूरा बारह प्रतिशत जो है वो हमारे भारत में आ, इसकी प्रजातियाँ मिलती हैं। फिर विश्व का पाँच से आठ प्रतिशत जो है वो हम कहें एम्फीबिया, जिसे हम उभयचरी कहते हैं, फिर सरीसृप या रेप्टाइल्स या जो स्तनधारी जीव होते हैं, मैमल्स जो होते हैं, हाँ, इनका, इन तीनों ही प्रकार के जीवों का लगभग पाँच से आठ प्रतिशत जो है वो हमारे भारत में मिलता है। अब स्तनधारी जीवों में भी या मैमल्स में यदि हम बात करें तो जो हाथी है ये एक महत्वपूर्ण जानवर है स्तनधारी जीवों में। और हाँ, ये जो हाथी हैं ये असम, कर्नाटक, केरल, इन तीनों ही राज्यों के और इसके साथ ही साथ जो उष्ण और आर्द्र वन है वहाँ पर हमें मिलते हैं या इनका निवास होता है। और इसके साथ ही जो असम और पश्चिम बंगाल के दलदली क्षेत्र हैं, यहाँ पर पहले भी हमने वनों वाले पार्ट में चर्चा की थी कि इस असम और पश्चिम बंगाल के दलदली क्षेत्र में हमें एक सींग वाले गैंडे जो हैं वो मिलते हैं।
अब जो कच्छ का रन है और थार का मरुस्थल जो डेजर्ट एरिया है, रेतीले जो क्षेत्र हैं, यहाँ पर हमें जंगली गधे और ऊँट ये मिलते हैं। जो हमारे यहाँ मिलती हैं जैसे भारतीय जो भैंसा होता है, साथ ही साथ नील गाय है, चौसिंघा, छोटा मृग और विभिन्न प्रजातियों के जो हिरण हैं ये भी हमारे भारत में देखने को मिलते हैं। बच्चों, हमारा पूरे विश्व में हमारा भारत जो है वो एक ऐसा देश है जहाँ पर शेर और बाघ दोनों ही मिलते हैं।